आज मैं बनाने जा रही हूँ चटपटा मसाला fry बैंगन। इसे चावल दाल के साथ सर्व कर सकते हैं या रोटी पराठा किसी के साथ भी। तो इसे बंगाली रेसिपी भी कहते हैं, बंगाल में इसे भाजा कहते हैं।
Hello friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो इसके लिए मैंने वीडियो को नीचे में लिंक को डाल रखा है, वहाँ से आप सीधे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ।
यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा साइज़ का बैगन और बैगन को मैंने अच्छे से धो लिया था और इसे साफ़ कपड़े से मैंने पोंछ लिया है। तो सबसे पहले मैं इसका जो डंठल है वो निकाल लेती हूँ। इसे साइड में रख देती हूँ और एक इंच मोटा इसे मैं काटूँगी। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से काटना है। तो यहाँ पर मैंने बैगन को काट लिया है। तो एक छोटा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। आधा चम्मच मैं इसमें डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। ये तीखी वाली नहीं है, सिर्फ मैंने कलर के लिए डाला है। और ये मैंने आधा चम्मच गोलकी जीरा का पाउडर डाला है और एक चम्मच मैंने इसमें डाला है धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ। स्वाद अनुसार मैं इसमें डालूँगी नमक। आप चाहे तो इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ नहीं डाला है। थोड़ा सा मैंने पानी डाला है और मसालों को अच्छे से बैंगन में मिला देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से मसालों को बैंगन में मिला दिया है। तो गैस पर मैंने पैन को रखा है और इसमें मैं डालूँगी दो चम्मच तेल। तो तेल हमारा गर्म हो गया है, एक एक करके मैं बैंगन को इसमें डाल देती हूँ। यहाँ पर गैस को भी मैंने मीडियम ही रखा है। मीडियम गैस पर इसे उलटते पलटते मैं पका लूँगी। तो इसे पकने में दो से तीन मिनट लग जाता है। तो दूसरे साइड इसे मैं पलट देती हूँ। दोनों तरफ से ये अच्छे से पक गया है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ और इसी तरह से बचे हुए बैंगन को fry कर लेती हूँ। तो मैं आपको सब करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इसे बंगाल में इसे भाजा कहते हैं। इसे चावल दाल के साथ सर्व किया जाता है। तो यहाँ पर मैंने आधा नींबू लिया है और इसका जो है रस मैं निचोड़ लेती हूँ। तो इससे इसका टेस्ट है जो थोड़ा चटपटा लगता है खाने में। तो ऊपर से मैंने धनिया पत्ता डाला है। तो ये बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तो इसे एक बार मेरे तरीके से घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये पसंद आएगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और फिर मैं मिलूँगी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।